हरे कृष्णा जैशी रादे वेल्कम बैक टू में चैनल कृष्णा लवाट तो ये देखे आज ये इस तरीकी की बहुत ही पैरी कुपसरसी ड्रेस हम गौपाल जी के लिए आज की इस वीडियो में बनाएंगे ये यहां पर एक नंबर और दो नंबर के गौपाल जी को आप ये इस तरीके की ड्रेस बना करके पहना सकते हैं और इसको बनाना भी बहुत ही इजी है एकदम असान तरीके से और बहुत ही जल्दी फटा-फट से बन करके ये रडी हो जाएगी तो चली बनाना शुरू करते हैं लेकिन शुरु करने से पहले लगाएज आपने चैनल को अब शब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रस कर लिजेगा जिससे मेरे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और वीडियो विडियो अच्छी लगे तो प्लीस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देजेगा और वीडियो अच्छी लगे तो कमन करके ज़रूर बताईएगा तो चली शुरूर करते हैं वीडियो को तो यहापर ये देखे मैंने ये फैबरिक ले लिया है स्टरीक मेने यहापर ये लिया है इसमें इस이스पर सितारी का वर्क हो रख है तो इसकी measurement यहाँ पर देखे इसकी यह length में यहाँ पर देखे लगबग सारे 17 या 18 इंच की आप इसकी लंबाई रख लीजे और इसकी चोड़ाई यहाँ पर मैंने 3 इंच की ले लिए इसको फोल्ड करके यहाँ से इस तरीके से सीधा कर देंगे पलट करके यह दिखे मैंने यहाँ पर इसको सीधा कर दिया है सीधा करने के बाद हम इसको नीचे की साइड से भी हलक हलका सा इस तरीके से फोल्ड कर देंगे तो एक स्लाई हम यहाँ पर भी लगा देंगे एक सीध और फिर इसके उपर हमें आपर लेस लगाएगे पहले हम यहाँ पर एक सीधी स्लाई लगा लेगें तो यहाँ पर यह सीधी स्लाई लगाने के बाद आप इस पर अपनी पसंद की कोई भी लेस लगा सकते हैं मैं यहाँ पर यह इस तरीके की बहुत ही सिंपल सी लेस ले रही हुए देखिए वाइट कलर की सिल्बर कलर में यहाँ पर इस तरीके से एक इसको भी मैं सिंपल इसी तरीके से रख करके लगा सकते हूँ या दिखे इसमें मैंने यहाँ पर ये भी लेज ले लिया इसके साथ लगाने के लिए इसमें उपर और नीचे की साइड दोनों साइड ये इस तरीके से रख करके मैं नीचे की साइड रख करके इस पर हमें सलाय लगानी है तो चले इसको दोनों साइड डग करके अटैस्च कर देते हैं लेस को इसके साथ तो दिखें लेस लगा करके भी यह त्यार हो गया है इतना फैबरिक अब इस पर हमें यापर चोटी चोटी प्लेट्स हमें डालनी है प्लेट्स जाल करके त्यार कर देते हैं से देखें प्लेट्स जाल करके भी यह इस तरीके से इसका राउंड शेप आएगा यह त्यार हो गया है अब इसके उपर हमें यापर चोली बनानी है यह दीखें इस तरीके से राउंड आएगा तो चोली बनाने के लिए यहाँ पर मैं यह स्ट्रिप ले ली हैं दोनों यह देखे इस फैब्रिक की भी और यह अस्तर के फैब्रिक की भी दोनों स्ट्रिप ले ली हैं इसकी यह देखे जो मैंने यहाँ पर चड़ाई रखी है लगभग सबा इंच सबा डेड़ इंच की आप ले लीजे और लैंथ इसकी मैंने यहाँ पर बारेंच की ले लिए एक सीधी स्लाइस में लगा दिये अभी देखे इस तरीके से इसको हम यहाँ पर फोल्ड करेंगे पिछी की साइड से इधर से फोल्ड करेंगे और इधर की साइड से आगे की साइड रखते हुए थोड़ा सा आगे की साइड इधर से फोल्ड कर देंगे और फिर एक सीधी स्ल लगा देंगे तो यह स्ट्रिप बन करके यहां पर रेड़ी हो जाएगी तो देखे एक सीधी स्लाई लगाने के बाद इस पर मैंने यहां पर यह नीचे से दोनों साइड यहां पर लेस भी लगा दिये इसको हम यहां पर डबल यह देखे करके दो इसकी हमने स्ट्रिप त्यार कर लिए अब इसको हम बीच में से थोड़ा सा स्लाई लगा देंगे इधर की साइड से और इसकी चोली बना करके हमें त्यार करनी है ड्रस के उपर लगाने के लिए इधर से भी स्लाई लगाएंगे तो चले कर लेते हैं तो देखे ये इस तरीके से रड़ी हो गई है हमारी चोली बन करके आप इसको हम या पर ड्रस के इस तरीके से रख करके उपर पूरे बेस पर रख करके हमें या पर सीधी एक स्लाई लगा देंगे देखे सीधी स्लाई लगाने के बाद ये रख बन करके हमारी त्यार हो गई है देखे बहुत ही पहरी खुपसुरसी रख बन के त्यार हुई है और एक्तम फटाफट से बना करके आप इसको रेडी भी कर लेंगे ये देखिए कितनी खुबसरत सी ड्रेस बन करके फटाफट से त्यार हो गई है I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी कॉपाल जी कि ये पशाग भी आपको पसंद आई होगी जी अगर अच्छी लगे ये तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी थैंक यू थैंक यू फो वाचिंग में वीडियो